यहां पर हमें एक पेरिग्राफ दिया गया है जिसमें हम एकस्पेइन किया गया है कि रुकमिनी जो नाम की गरल है उसके घर में पानी कौन भरता और कहां से आता है रुकमिनी है वो बहुत ही छोटे विलेज में रहती है शी इस एट यह उल्ड और उसके फादर क्या है और हर सुबह एवरे मॉर्निंग उसके फादर फिल्ड में जाते खीतर में जाते है काम करने के लिए शी हैज तू ब्रदर्स उसके दो भाई है अर एलड़ ब्रदर्स गोस तू स्कूल और आफ्टर स्कूल ही गोस तू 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 दे फिल्ड पादर उसके फादर के फिल्ड में जाते है उसको हैप करवाने रुकमीनी however not go to school she helps her mother in doing household chores such as cooking, washing and cleaning रुकमीनी वो फिर अपनी school में नहीं जाती है वो अपनी मम्मी को काम करवाती है cooking, washing, cleaning ये सब में she also looks after young brother वो फिर उसके चोटे भाई का धियान भी रखती है every morning after all the house sorry housework is done रुकमीनी goes with her mother to fetch water from the nearby pond they carry earthen ponds with them which they fill with water and bring home फिर वो क्या करते है हर सुबह जब भी उसका घर का काम फिनिश हो जाता है फिर रुकमीनी अपनी मम्मी के साथ पानी भरने के लिए जाती है नस्दी का जो तालाब है वहाँ पे वो फिर क्या करते है उसमें earthen pots जो होते है मिट्टी के जो बरतन उसमें पानी भरते है और फिर अपने घर में ले के आते they balance one pot on their head and the other on their waist वो एक जो pot होता है वो अपने head पे रखते है बैलेंस करते है और फिर दूसरा है वो अपने waist कमर पे रखके आते है जो typical village people करते है वैसे रुकमिनी's father or brother does not fetch water as they work in the fields throughout the day रुकमिनी के पापा और उसका जो बड़ा भाई है वो पानी बरने नहीं जाते हैं क्योंकि वो तो पूरा दिन फिल्ड में काम करते रहते है there are some days when the water in the house finishes before all the house work is complete कभी कभी ऐसा भी होता है कि जब भी house work finish हो जाते है उससे पहले ही पानी वो लोग बर के आते है on such days रुकमिनी has to go alone to fetch water ऐसे दिनों में रुकमिनी अकेली जाती है पानी बरने के लिए look at the pictures carefully water is being used in various activities read the names of the activities given in the help box then write the names of activities under the correct picture यह हम अमारी CW जो zoom glass है उसमें हम अपने करेंगे टेक्स्ट बुक में यहाँ पे आपको अलग-अलग activities दी और जो भी activity का picture है उसमें हमें उसके नीचे नाम लखना है water we drink we all need water to live where does the water we drink come from do you know we do not drink water directly from the river or pond आप हमें जीने के लिए पानी तो चाहिए पर आपको पता है कि पानी हम जो पीते वो आता कहा से है हम यह जो पानी वो directly river या pond में से नहीं लेते है क्योंकि वो जो पानी होते है वो clean नहीं होते है पीने लायक नहीं होते है So before we can drink water, it must be clean मतलब कि हम पानी पिये उससे पहले वो जो पानी होता है वो clean किया हुआ होना चाहिए In big cities and towns, we get water from taps Let us find out how the water comes to the taps अब आगे हमने जो रुकमीनी वाला study किया न, वो village का था तो वो लोग pond में से directly पानी पीते है पर हमारे यहां पे क्या होता है, हम city में रहता है हमारे यहां पे tap में, नल में पानी आता है Water from the rivers and big lake is brought to the water treatment plant through pipes यह जो नदी का जो पानी होता है या तालाब का पानी वो फिर water treatment plant मतलब वहां पे जो dam और वो सब कुछ होता है न, वहां से pipes में से लाया जाता है The water is pumped into big machines where it is treated and purified फिर क्या होता है, वो जैसे ही purify करते है वहां पे अच्छे से वो water clean करते है, कुछ भी बड़ी बड़ी चीज है, ऐसा कुछ क्योंकि तालाब में तो गंदा पानी भी होता है उसको जो भी अच्छा पानी होता है, वो clean करके हम लेते है हमारे वहां पे घर पे नल में आता है और हम उसको भी purify करके पीते है That is best way It is then sent to the closed storage tank from where it reaches our home through pipes फिर क्या होता है, फिर वहां पे बड़े बड़े tank में वो पानी store करते है और फिर हमारे घर में क्या आता है, pipes के थूँ वो आता है Find out the source of water that comes in your tap आपको यहां पे बोलाए कि आपके वहां पे चो पानी आता है, नल में वो कहां से आता है तो हमारे वहां पे चो पानी आता है, वो कहां से आता है वो चेक डेम, जैसे कि आजी डेम, न्यारी डेम में वहां से हमारे वहां पे पानी आता है Storing water, अभी आपे water storage की बात की गई है चागरिती's mother stores water in different containers She keeps them all covered and uses the ladle to take out water from the containers She also keeps the ladle covered Why do you think चागरिती's mother uses the ladle to take out the water and not mugs? चागरिती के मम्मी है, वो अलग-अलग बरतनों में पानी store करके रखती है और उसको cover भी करके रखती है फिर वो ladle को use करती है, containers में से निकालने को इसमें पूछे कि वो ऐसा क्यों करती है, ladle को क्यों use करती है और mugs को क्यों नहीं करती है Let's see, water carries a lot of impurities that make you ill Water में बहुत सारी इतनी impurities, इतनी गंदगी भरी होती है जिसकी वाज़े से हम शायद बिमार भी पढ़ सकते है You should therefore always drink water The container in which the water is stored should be cleaned regularly हमें इसलिए clean water ही पीना चाहिए जिसकी वाज़े से हम बिमार ना पढ़े और उसके साथ साथ हमें regularly जो जिसमें पानी भरते वो बरतन भी साफ करके रखने चाहिए हमने आगे के chapters में study किया कि अगर हम water uncovered रखते या फिर हमारे घर पे जो टंकी होती है पानी की वो धक्के नहीं रखते तो उसमें mosquitoes अपने एग डालते और ऐसा पानी गंदा हम पीते हैं फिर और फिर बिमार पढ़ते हैं तो इसलिए हमें पानी ढखके रखना चाहिए okay I hope you understood it very well thank you